नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शाम शनिश्चराय नमः। दर्शकों, मित्रों, साथियों, यदि हम धर्म मार्ग के पथिक हैं ना, तो पग पग पर आने वाली बाधाओं को सहने की तैयारी भी होनी चाहिए। जो मनुष्य धर्म का पथ अनुगमन करता है उसकी राहें आसान नहीं होती है। धर्म का मार्ग अर्थात प्रभु भक्ति का मार्ग बड़ा ही चुनौतीपूर्ण मार्ग है, जहां संयम चाहिए, जहां धैर्य चाहिए, जहां सहजता चाहिए, जहां निर्मलता चाहिए। पग पर आप पर चुनौतियां हैं, लेकिन जब आप भजन सत्संग सुमरन करेंगे, प्रभु की याद में रहेंगे, प्रभु के प्रति समर्पित रहेंगे, तो ये मार्ग फिर सहज हो जाएगा। ओम नमो नारायण। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, बात करते हैं 5 October 2023 की राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। आश्विन मास कृष्ण पक्ष की सप्तमी, विक्रम संवत 2080, आश्विन मास की 19 प्रविष्टि, शक 1945 आश्विन 13, तदनुसार गुरुवार 5 October 2023। शुद्धकालीन तिथि सप्तमी है। तिथि का जो समाप्ति काल है 6 October सुबह छह बजकर चौंतीस मिनट। शुद्धकालीन योग वारियान योग है। योग का समाप्ति काल 6 October सुबह पांच बजकर तेईस मिनट। शुद्धकालीन करण विष्टिकरण है। करण का समाप्ति काल शाम छह बजकर दो मिनट पर, अगला करण बव होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र मृगशिरा नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी मंगल देव है और नक्षत्र की समाप्ति काल शाम सात बजकर चालीस मिनट। अगला नक्षत्र आद्रा है और नक्षत्र स्वामी राहुदेव, यानी मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्रों में चंद्रदेव का संचरण, चंद्रदेव वृषभ राशि में है। आज के जो ग्रह योगायोग है, प्रातःकालीन लगन कन्या लगन, कन्या राशि में सूर्यदेव और बुधदेव, वृषभ राशि में चंद्रदेव, तुला राशि में मंगलदेव, मेष राशि में राहुदेव और बृहस्पतिदेव, सिंह राशि में शुक्रदेव, कुंभ राशि में शनिदेव और तुला राशि में केतुदेव। यह ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर मैंने 5 October 2023 का राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर छियालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा। अवधि सैंतालीस मिनट है और ये सैंतालीस मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस, जिस कार्य में चीरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करें और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। लाभ का चौघड़िया आज दोपहर बारह बजकर नौ मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर अड़तीस मिनट, अमृत का चौघड़िया दोपहर एक बजकर अड़तीस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर छत्तीस मिनट, शुभ का चौघड़िया शाम चार बजकर पैंतीस मिनट लेकर शाम छह बजकर तीन मिनट तक रहेगा। आज का जो राहुकाल है वो दोपहर डेढ़ बजे लेकर तीन बजे तक है। राहुकाल का शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना, भूमि भवन वाहन में निवेश करना अनुकूल और उचित नहीं माना गया है। ऐसी सलाह मेरी और मर्जी आपकी है। यात्रा दक्षिण दिशा की ठीक रहेगी। राज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व यदि साबुत जीरा चबाते हुए यात्रा पर निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, समय, साधन, परिस्थिति और काल में बहुत परिवर्तन आए। आप किसी भी दिशा में यात्रा करें, कोई मेरा बंधन नहीं है, क्योंकि आज के इस युग में अति आधुनिक साधन यात्रा के हैं। हाँ, जब आज के दिन आप घर से यात्रा के लिए बाहर निकलें तो पहले सात कदम दक्षिण दिशा की ओर जाए, इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, यात्रा में कष्ट कम आएगा। नमस्कार। कंपाउंड राष्ट्र को शनि अमावस्या महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। चौदह अक्टूबर शनि अमावस्या महोत्सव श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करें शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। मित्रों, साथियों, आप दिल्ली एनसीआर में रहते हैं तो छतरपुर मेट्रो स्टेशन से लगभग साढ़े चार किलोमीटर आगे असोला और फतेहपुर बेरी की पावन भूमि में श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र है। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिलेगा। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों, साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि आठ बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे तक की होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों, मित्रों, साथियों, पांच अक्टूबर आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव की श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। पांच अक्टूबर आपका जन्मदिन है या शादी की सालगिरह, तो जो उपाय बताने जाऊंगा वो पूरे वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें, और अगर आपका जन्मदिन है तो उपाय आप स्वयं खुद करें। मित्रों, साथियों, आज प्रातःकाल नित्य कर्म से स्नान उपरांत सर्वप्रथम भगवान श्री हरि विष्णु का श्रद्धापूर्वक पूजन करें। धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करें। ओम नमो भगवती वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करते एक सौ आठ तुलसी मंजरी नारायण के श्री चरणों पर अर्पित। नारायण को केसर का तिलक करें, अपने भाल पर केसर का तिलक लगाए। उसके बाद शुद्ध देसी घी का दीपक जलाकर पांच पाठ विष्णु सहस्त्र नामावली का करें। पूजा के उपरांत श्रद्धानुसार चने की दाल गरीब जरूरतमंद किसी गरीब निर्धन महिला को दान में दे दीजिएगा, समस्याएं आपके पास नहीं आएगी। हर गुरुवार को करें और साल भर करें, चाहे वो कामकाज हो, चाहे कारोबार हो, चाहे नौकरी, हर परेशानी से आपको छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण।
अब मैं बात करूंगा आपके राशिफल की। ये जो राशिफल है आपकी नाम राशि, आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए, महिलाओं के लिए, बुजुर्गों के लिए, बच्चों के सबके लिए राशिफल है। सबसे पहले मेष राशि दूसरे भाव में चंद्रदेव है और दूसरे भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। गोचर इस बात का संकेत है कामकाज, कारोबार, नौकरी में उत्तम अवसर, लाभ के अच्छे मौके मिलेंगे, प्रशासनिक क्षमता बढ़ेगी, सामाजिक वर्चस्व और सामाजिक सेवाओं का अवसर, कुटुंब आपके साथ खड़ा रहेगा, लेकिन वार्तालाप, कामकाज में गोपनीयता बहुत जरूरी है। भ्रमण की अधिकता से बचना बहुत जरूरी है और पारिवारिक जिम्मेदारी पर ध्यान देना होगा। विलासिता और फैशन के चक्कर में खर्चा बढ़ सकता है, लापरवाही नहीं करें। आप युवा हैं, विद्यार्थी हैं, कामकाज कारोबार को लेकर उत्तम अवसर मिले, शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा और परिवार आपके पक्ष में खड़ा रहेगा। क्या करें? अपने कार्य में स्वजनों का सहयोग लें। क्या ना करें? व्यर्थ के व्यर्थ के आलस्य और निराशा को अपने अंदर ना पनपने दें। शुभ अंक चार, शुभ रंग सुनहरा। भाग्य आपके पास साठ परसेंट लाभ का संकेत है। मेष राशि वालों, हनुमान जी के मंदिर में या भगवान श्री हरिविष्णु के मंदिर में चंदन भेंट करना बड़ा शुभ उपाय रहेगा। नमन बात करते हैं वृषभ राशि, लगन भाव में चंद्रदेव, लगन भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्र में संचरण करें, समय उत्तम है। स्वास्थ्य में सुधार होगा, कार्य क्षमता में वृद्धि होगी, आपका प्रभाव और अधिकार कार्य क्षेत्र में बढ़ेगा, धन लाभ के स्रोत बढ़ेंगे, भूमि और वाहन का लाभ मिलेगा और गृहस्थी के सुख में अनुकूलता आएगी। उच्च शिक्षा में अध्ययन विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा। देश विदेश से शुभ समाचार मिलेंगे। युवाओं की कार्य क्षमता में वृद्धि कर आत्मविश्वास मजबूत होगा और कैरियर में अनुकूलता आएगी। क्या करें? कार्य क्षेत्र पर पूर्ण नजर रखें। क्या ना करें? बुजुर्गों की राय को अनदेखा ना करें। शुभ रंग नौ, शुभ रंग आसमानी। भाग्य आपके पास अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है। वृषभ राशि वालों, भगवान शिव के मंदिर में भगवान शिव के चरणों में प्रार्थना करते हुए शिवलिंग पर सफेद चंदन से लेप करें तो आज अति उत्तम उपाय रहेगा। नमन और बात करते हैं मिथुन राशि, बारहवें भाव में चंद्रदेव, बारहवें भाव में चंद्रदेव मंगलदेव राहुदेव के नक्षत्रों में संचरण करते समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का आज क्रोध और ईर्ष्या पर काबू रखना पड़ेगा। अत्यधिक आत्मविश्वास से बचना पड़ेगा। नक्षत्र करना कामकाज को लेकर, कारोबार को लेकर, नौकरी को लेकर, पारिवारिक रिश्तों को लेकर, निजी संबंधों को लेकर परेशानी और कष्ट का संकेत दे रहे हैं। भाग दौड़ रहेगी, खर्चा बढ़ेगा, पर परिवार में कटुता का संकेत है और कार्य क्षेत्र में मनोनुकूल कार्य संपन्न नहीं होंगे। सावधानी से काम करें। डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन क्योंकि आज अनावश्यक परेशानियां हैं, व्यर्थ का भ्रमण है, इसलिए सावधानी अपेक्षित है। अनैतिक कार्य और अनैतिक संबंधों से भी बचना बहुत जरूरी है। धोखा हो सकता है, लापरवाही नहीं करें। क्या करें? पारिवारिक मेलजोल बढ़ाए, परिवार की सलाह ले, परिवार के साथ रहे, पारिवारिक सहयोग से परेशान से मुक्ति मिलेगी। क्या ना करें? कारोबार के क्षेत्र में फिर बदल ना करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके चालीस परसेंट लाभ का संकेत है मिथुन राशि वालों।
श्रद्धा अनुसार कसूरी मेथी गरीब जरूरतमंद किसी महिला को दान में देना उत्तम रहेगा। नमन है। कंपाउंड राष्ट्र को शनि अमावस्या महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। चौदह अक्टूबर शनि अमावस्या महोत्सव श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करें शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिले। मित्रों साथियों, आप दिल्ली एनसीआर में रहते हैं तो छतरपुर मेट्रो स्टेशन से लगभग साढ़े चार किलोमीटर आगे असोला और फतेहपुर बेरी की पावन भूमि में श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र है। करिए शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिलेगा। और बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि पे आऊं उससे पहले आज का उपाय। जिन लोगों के कामकाज में अनावश्यक विलंब होता हो, जो काम एक दिन होना हुआ वो सप्ताह भर के बाद भी नहीं होता। भागदौड़ और परिश्रम के बावजूद भी काम समय पर पूरे नहीं होते तो ये उपाय उनके लिए रामबाण है। और गुरुवार को करना है और लगातार चालीस गुरुवार, गुरुवार के दिन गुड़, चने की दाल, साबुत हल्दी, पीला वस्त्र किसी गरीब जरूरतमंद महिला को दान में दे दीजिएगा। और लगातार चालीस गुरुवार देके देखिएगा, आपके इस विलंब वाली परेशानी से आपको छुटकारा मिल जाएगा। नमो नारायण। और बात करते हैं कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए चंद्रदेव एकादश भाव में संचरण करें और एकादश भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्र में संचरण करें, समय शुभ है। सामाजिक, राजनीतिक, प्रशासनिक और नौकरी के क्षेत्र में आगे बढ़ने का पूर्ण अवसर मिलेगा और उन्नति होगी। उच्च अधिकारी का सहयोग प्राप्त होगा, धन लाभ के साधन बढ़ेंगे, कारोबार के क्षेत्र में नए विचार गतिविधियों का अभ्युदय लाभकारी रहेगा, समय सुकून भरा रहेगा। एक बात जरूर कहना चाहूंगा, क्या सफलता है लेकिन थोड़ी मेहनत भी है। विद्यार्थी और युवाओं के लिए तो थोड़ी सी मेहनत, थोड़ा सा परिश्रम सफलता में चार चांद। मेहनत से मुंह मत जी मत चुराना, इस बात का, चाहे शिक्षा हो चाहे कैरियर, लाभ तो मिलेगा। क्या करें? स्थानांतर और परिवर्तन की संभावना है, धैर्य से निर्णय लें। क्या करें? अपनों की सलाह से काम शुरू करें। क्या ना करें? किसी बाहरी व्यक्ति के बहकावे में नहीं आए। शुभ नौ, शुभ क्रीम, भाग्य आपके पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत। कर्क राशि सफेद मिठाई गरीब कन्याओं को बांटना अति उत्तम उपाय रहेगा। नमन बात करते हैं सिंह राशि, दसम भाव में चंद्रदेव और दसम भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्र में संचरण के समय शुभ और उत्तम है। कारोबार और नौकरी के क्षेत्र में कोई नया संदेश प्रसन्नता उत्पन्न करेगा। आयात और निर्यात कार्य में धन लाभ होगा। पुराने ऋण और रोग से छुटकारा मिलेगा। परीक्षा और प्रतियोगिता में विजय मिलेगी और सुख और समृद्धि बढ़ेगी। आज युवाओं के लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा, चाहे वो कंप्यूटर हो, चाहे सोशल मीडिया हो, चाहे लॉ हो, चाहे अकाउंटिंग हो, चाहे आईटी सेक्टर हो, हर युवाओं के लिए इस क्षेत्र में सफलता में चार चांद और विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में अपनों का साथ मिलेगा। क्या करें? पूर्व निर्धारित कार्य को पूरा करें, जिनको आपने वचन दिया उसको निभाएं। क्या ना करें? किसी के साथ दगा ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपके पास सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। सिंह राशि वालों, गरीब जरूरतमंद लोगों को फलों का दान देना बड़ा शुभ रहेगा। श्रद्धा अनुसार नमन बात करते हैं कन्या राशि, नवम भाव में चंद्रदेव, नवम भाव में चंद्रदेव मंगलदेव राहुदेव के नक्षत्र में संचरण करें। गोचर इस बात का संकेत है कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार में जो अनावश्यक समस्याएं थी उससे राहत मिलेगी। पारिवारिक मसले हल होंगे, कारोबार में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा और आर्थिक पक्ष अनुकूल रहेगा।
घर में आपसी सहयोग बना रहेगा, संतान की चिंता दूर होगी। कार्य क्षेत्र में जो मेहनत और परिश्रम कर रहे हैं उसका लाभ मिलेगा, लेकिन फिर भी कहूंगा कि वाणी में थोड़ा सा संयम रखें, मेहनत और परिश्रम में ध्यान दें। युवाओं को बेरोजगारी से पीछा छूटेगा, रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे, सरकारी नौकरी में अनुकूलता आएगी, नौकरी संबंधी परेशानी से छुटकारा मिलेगा और शिक्षा के क्षेत्र में मेहनत और परिश्रम के अनुसार फल प्राप्त होगा। क्या करें? सरकारी अफसरों से तालमेल बनाएं। क्या ना करें? सामाजिक कार्य की उपेक्षा ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग पीला, भाग्य आपकी पसंद। पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है कन्या राशि वालों। इलायची का दान जिस जो मिले उसको आज दिन भर में इलायची का दान करिएगा श्रद्धा अनुसार। नमन मतलब जो भी मिलता है एक इलायची जरूर दे। अब कहेंगे साहब महंगी है, उपाय है, करके देखिए आपको लाभ मिलेगा। और बात करते हैं तुला राशि। अष्टम भाव में चंद्रदेव है और अष्टम भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्र में संचरण करते समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत है। आज शत्रु परेशान कर सकते हैं। गैर कानूनी कार्यों से दूर नहीं रहे तो मोटी समस्या नजर आ रही। परिवार में किसी का स्वास्थ्य प्रभावित हो सकता है, कारोबार में रुकावट और अर्थ हानि की संभावना, धन हानि की संभावना नजर आ रही। वाहन प्रयोग में सावधानी बरते, चोट की संभावना भी है। लोगों की बातों में आकर ऐसा कोई कार्य नहीं करे जिससे परेशानी बढ़े। कार्य क्षेत्र में बेवजह के बाद विवाद से भी आपको दूर रहना होगा। क्या करें? कार्य और वार्ता में थोड़ा सा धैर्य और संयम का परिचय दें और गोपनीयता बरतें। क्या ना करें? कार्य परिवर्तन ना करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके में चालीस परसेंट लाभ का संकेत है तुला राशि वालों। श्रद्धा अनुसार शुद्ध देसी घी किसी गरीब जरूरतमंद महिला को दान में देना आज उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि, सप्तम भाव में चंद्रदेव, सप्तम भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्र में संचरण करें समय उत्तम है। कार्यक्षेत्र में नवीनता का एहसास करेंगे, मनोबल मजबूत होगा, उत्साह और उमंग में वृद्धि होगी, धनकोष में वृद्धि होगी, घर और परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न होंगे, पारिवारिक जीवन में आपसी मतभेद समाप्त होंगे और अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा। जिस तरह के घर योगायोग है। विद्यार्थी और युवाओं के लिए आज सफलता के उत्तम अवसर है। अच्छे संस्थान से जुड़ने का मौका मिलेगा, कैरियर और कारोबार में उत्तम अवसर मिलेगा और सफलता है, सफलता अच्छी है। क्या करें? रुके हुए कार्यों को पूरा करने का प्रयास करें। क्या ना करें? अपनों की इच्छा का अनादर ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके जीवन साठ परसेंट लाभ का संकेत वृश्चिक राशि वालों। श्रद्धानुसार केसर आज हनुमान जी के चरणों में अर्पित करना अति उत्तम उपाय रहेगा। नमन। और बात करते हैं धनु राशि, छठे भाव में चंद्रदेव, छठे भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्रों में संचरण के समय शुभ और अनुकूल है। पुरानी परेशानी से छुटकारा मिलेगा, लाभ स्रोतों में वृद्धि होगी, उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, शारीरिक और मानसिक स्फूर्ति महसूस करेंगे और यात्रा प्रसन्नदायक रहेगी। कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में अच्छा समय है आज। युवा और विद्यार्थी मनोनुकूल सफलता मिलेगी, आत्मविश्वास में वृद्धि, मनोनुकूल परीक्षा परिणाम भी रहेंगे और मान सम्मान और यश में वृद्धि होगी। क्या करें? किसी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति की सहायता करें, ईश्वर आपकी मदद करेगा। क्या ना करें? अनावश्यक साहस का प्रदर्शन ना करें।
शुभ अंक आठ, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत धनराशि वालों। श्रद्धा अनुसार साबुत हल्दी का दान देना उत्तम रहेगा। नमो नारायण। संपूर्ण राष्ट्र को शनि अमावस्या महोत्सव की हार्दिक शुभकामनाएं। चौदह अक्टूबर शनि अमावस्या महोत्सव श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करें शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिले। मित्रों साथियों, आप दिल्ली एनसीआर में रहते हैं तो छतरपुर मेट्रो स्टेशन से लगभग साढ़े चार किलोमीटर आगे असोला और फतेहपुर बेरी की पावन भूमि में श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र है। करिए शनि भगवान के दर्शन पूजन तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा मिलेगा। और बात करते हैं मकर राशि, लेकिन उस, उससे पहले आज का उपाय। यदि कारोबार में परेशानी है, अनावश्यक कष्ट है, बहुत सुंदर उपाय और ये नियम बना दीजिएगा, हर गुरुवार को सवा किलो या श्रद्धानुसार चने की दाल घोड़े को अपने हाथ से खिला दीजिए। गुरुवार के दिन घोड़े को चने की दाल अपने हाथ से खिलाना उत्तम लाभ का संकेत है। नमो नारायण। और क्योंकि श्राद्ध पक्ष प्रारंभ है तो आज से लेकर चौदह अक्टूबर तक हर रोज पितरों के निमित्त जल, जौ और काले तिल पुष्प के साथ तर्पण जरूर करें। किसी गरीब व्यक्ति को अन्न और शैया का दान दीजिएगा। आपके पूर्वजों की मृत्यु तिथि हो तो ये जरूर। और लगातार ये चौदह अक्टूबर तक अपने घर में मिट्टी के पात्र में जावित्री और केसर का धूप पूरे घर में करें, कष्ट और परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमन। और बात करते हैं मकर राशि। पंचम भाव में चंद्रदेव, पंचम भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्र में संचय करें। गोचर इस बात का संकेत काम बनेंगे, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, लेकिन भय, भ्रम, भ्रांति और फॉल्स इल्यूजन से बाहर आना बहुत जरूरी है। कार्य स्थिति पर पकड़ रहेगी, लेकिन मेहनत और परिश्रम करना पड़ेगा। धन का अपव्यय नहीं हो, इस बात पर ध्यान देना पड़ेगा। लेकिन आज परिवार का अच्छा सहयोग रहेगा, संतान पक्ष मजबूत होगा और संतान को सफलता भी मिलेगी। परिवार के लोग आपके साथ खड़े रहने की वजह से करियर और कारोबार में उत्तम अवसर और आर्थिक पक्ष में सुधरता आएगी। छोटे भाई बहन सहयोगी साबित होंगे। सामाजिक और राजनीतिक क्षेत्र में वर्चस्व में बढ़ोतरी होगी। कैरियर, एजुकेशन, कामकाज को लेकर युवा भाग्यशाली रहेंगे और शिक्ष विद्यार्थियों को परिवार और शिक्षकों का अच्छा साथ मिलेगा। क्या करें? पारिवारिक आवश्यकताओं के प्रति सचेत रहें। क्या ना करें? खान पान में लापरवाही नहीं करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत मकर राशि वालों। श्रद्धा अनुसार सरसों का तेल किसी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को दान में देना उत्तम रहेगा। और बात करते हैं कुंभ राशि। चतुर्थ भाव में चंद्रदेव, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत। आर्थिक व्यवस्था में विरोधियों से परेशानी का संकेत नजर आ रहा है। जो आपकी अर्थव्यवस्था है आज शत्रुओं की वजह से डामाडोल हो सकती है, धन हानि है, सुख के साधनों में कमी आ सकती है। विशेष वार्ताओं को गुप्त नहीं रखा तो नुकसान हो सकता है और गैर कानूनी तरीके से काम किया तो हानि है।
आज तथाकथित अपनों से धोखा मिल सकता है, भाई बंधुओं में कलह की संभावना है और गुप्त कार्यों की वजह से मानहानि की संभावना है, बच के रहना। डरानी ना हो, प्रिवेंशन बेटर देन क्योर। क्या करें तो परिवार में अब बड़ों की आज्ञा का पालन करें, माता के साथ बैठे उनकी सुने, क्या ना करें, बहुत जरूरी है। विवादित सौदों में पूंजी निवेश नहीं करें। शुभ अंक चार, शुभ अंक गृह, भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट लाभ का संकेत है कुंभ राशि वालों। श्रद्धानुसार तिल चींटियों को डालना उत्तम उपाय रहेगा आज। नमो नारायण। और बात करते हैं मीन राशि, तीसरे भाव में चंद्रदेव, तीसरे भाव में चंद्रदेव मंगलदेव और राहुदेव के नक्षत्र में संचर करने समय उत्तम है। साथ साथ उत्साह बढ़ेगा, प्रशासनिक क्षेत्र में सफलता मिलेगी, कार्य में पूर्ण सफलता के साथ मनोबल मजबूत होगा और मनो आवश्यकताओं की पूर्ति होगी। रुके धन की प्राप्ति होगी, छोटी मोटी यात्राओं से लाभ मिलेगा और भाई बंधुओं का सहयोग बना रहेगा। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अध्ययन विद्यार्थियों को आज मनोनुकूल सफलता पाने का समय है, सपने साकार होंगे। पारिवारिक सदस्यों की सलाह से काम करने से मन प्रसन्न रहेगा। कैरियर के क्षेत्र में अच्छे रिजल्ट आएंगे और राह आसान होगी धन प्राप्ति की। क्या करें, रचनात्मक कार्य को संपादित करें, क्या ना करें, अपने कार्य में बाहरी लोगों को हस्तक्षेप ना करने। शुभ अंक पांच, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके जीवन में पचासी परसेंट लाभ का संकेत है मीन राशि वालों। श्रद्धानुसार साबुत हल्दी गरीब जरूरतमंद निर्धन महिला को दान में देना उत्तम उपाय आज का रहेगा। नमन है। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल। नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी आकलन। न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही करेगा। मानो न मानो आप भी। हाँ, आकलन मेरा था और मेरे से कोई गलती होगी हो तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहे, आप स्वस्थ रहे, समृद्धिशील रहे। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए। लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।